नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आप सभी का स्वागत है। Madhya Pradesh में मानसून का सूखा लगभग खत्म हो गया है और बीते आठ दिनों से लगातार प्रदेश भर में झमाझम बारिश की झड़ी लगी हुई है। मौसम विभाग का कहना है कि पूरे प्रदेश में एक और सिस्टम सक्रिय हो गया है, जिसके चलते आने वाले तीन से चार दिनों तक बारिश का सिलसिला जारी रहेगा। वहीं मौसम विभाग ने Madhya Pradesh के ज़्यादातर जिलों में भारी से भारी बारिश को लेकर येलो और ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग ने प्रदेश भर के कई जिलों में भारी और अति भारी बारिश की संभावना जताई है। श्योपुर कला, मुरैना, भिंड, दतिया, गुना, ग्वालियर, शिवपुरी और अशोकनगर में भारी से अति भारी बारिश की संभावना को लेकर ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। तो वहीं राजगढ़, आगर, नीमच, मंदसौर, विदिशा, छतरपुर, बालाघाट, पन्ना, शहडोल और टीकमगढ़ में गरज चमक के साथ भारी बारिश की संभावना को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है, जबकि भोपाल, होशंगाबाद, उज्जैन, इंदौर, जबलपुर, शहडोल, रीवा, ग्वालियर और चंबल संभाग के जिलों में गरज चमक के साथ बारिश की संभावना है। बता दें, प्रदेश भर में बीते एक हफ्ते से लगातार बारिश का सिलसिला जारी है। मौसम विभाग का कहना है कि बंगाल की खाड़ी में एक और सिस्टम कम दबाव का क्षेत्र बन गया है। यह सिस्टम अगर पश्चिम में और आगे बढ़ा और ट्रफ लाइन नीचे आई तो अगले तीन से चार दिनों तक भोपाल के साथ ही प्रदेश भर में तेज बारिश हो सकती है।